नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विलेंट स्वागत है आप सबी लोगों का इस यूटूब चैनल के साथ आज इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं वह है जोई इन स्मॉल तिंग्स एक छोटी से लाइन किसी महापुरुस ने कहा था कि बड़े-बड़े सहरों में ऐसे छोटी- आज बात करेंगे इसी मुद्धे पर कि आप छोटी चीजों में खुसियां कैसे डूर सकते हैं तो सबसे पहला सवाल आता है कि आखिर जैलूरी क्यों है तो याद रहे कि जो बिग अचीवमेंट्स होते हैं जो मॉनॉमेंटल इवेंट्स होते हैं जनरी यह जो हैपिनेस ल जादा हो तो उसका duration बहुत काम होता है और जब intensity काम होती है तो duration जादा होता है exactly यही life के साथ भी है अगर आप बहुत बड़ी बड़ी खुसियों के पीछे पढ़ेंगे अकसर वह बहुत temporary यह बहुत ही short period के लिए आते हैं लेकिन अगर आपने अपने life में छोटे-छोटे चीजों से खुसियां धूरना सीख लिया तो आप जो है long lasting happiness की तरफ बढ़ सकते हैं और क्यों धूरना है happiness और joy इन छोटे चीजों में क्योंकि हम अपने life को एक बहतर तरीके से जीना चाहते हैं और ultimate हमारा purpose जो है वो इसी peace, शुकून और happiness की तरफ ही दो होता है हर एक छोटी चीज हमारी life के लिए बहुत important है बहुत important इसलिए है क्योंकि ये एक temporary नहीं एक long lasting happiness लेकिया आती जैसा कि मैं बता चुकूँ और सिर्फ मैं ही नहीं, research भी ये कहता है कि जो लोग छोटी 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 चीजों में खुस रहते हैं, जो लोग छोटी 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 चीजों से खुस रहते हैं, जबकि जो लोग सिर्फ बड़े चीजों से ही या बड़े achievement से खुस हो पाते हैं, वो थोड़े से कम happier होते इसलिए research भी यही कहता है तो हम भी यही कहते है कि छोटी चीजों में खुसियां धूनना चाहिए तो सवाल आता है कि कैसे धूने तो उसी चीज के लिए जो है मैं जुड़ा हूँ आज आज आपको बात करने के लिए कि कैसे जो है happiness को छोटी चीजों में पाजा सकता है तो start finding happiness in the small things लेकिन कैसे उसके लिए कुछ basic चीजे हैं जैसे छोटी चीजों के example के तोर पर आप देख सकते हैं यह क्या है एक sunrise ही तो है लेकिन इसमें बहुत छोटी enjoyments जो है छोटी चीज लेकिन बड़ा enjoyment तो यह sunset यह sunrise तो यह छोटा सही happiness तो है beautiful sunset और sunrise अभी है क्या यह आप balcony में बैटके भी sunrise का आनन दुरा सकते है अपने family के साथ, loved one के साथ, दोस्तों के साथ उसको enjoy करिये और छोटी सी खुसी आपको एक long-lasting happiness भी दे सकते इस छोटे से pleasure छोटे से joy में बहुत कुछ छुपा है सर्फ यही नहीं एक आप coffee की बात करें मैं अगर simple सी बात करूँ आप coffee तो daily पीते होंगे या चाय पीते होंगे जो भी आप लेते हैं चाय, coffee, whatever, सुबह सुबह या नहीं भी पीते होंगे ग्रीन टी ले रहे हैं, what, कुछ भी करें अगर उस चीज़ को तोड़ा सा अच्छे से enjoy करने की गोसिस करें बालकनी में खड़े हैं या रूम में भी बैठें तो कोई एक अच्छा सा view बनाने की गोसिस कर रहे हैं माइंड में या बालकनी में खड़े होंगे उस हर एक sip को feel करिए उस जो चाय की गर्माहट को feel करिए वो सिर्फ आपके जिस्म को गर्म नहीं कर रही है वो आपके रूह को भी वो heat वो जो energy है वो पहुचा रही है आपको उन छोटी-छोटी चीज़ों को मानियो details को थोड़ा feel करना और जिस दिन आपने ये करना सुरू कर दिया अपने आस पड़ोस की चीज़ों पर बड़ा ही अच्छा है साथ ही में अगर आप किसी एक love one के साथ hurtful conversation करते है अच्छा लगते है चाय वो partner हो चाय वो अपको दोस्त हो कभी भी आपने देखा होगा मम्मी के साथ जब आप कभी मामा के घर जाते है तो दोस्तों के साथ रहते हैं दोस्तों का मतलब वही जो relatives होते हैं और आत की कि दो तीन बज़े की conversation कितनी अच्छी लगती है साथ में अगर कभी अच्छा हो किसी partner के साथ आप बैठे हैं इससे कुछ अच्छी बाते एक meaningful एक अच्छी बाते जब आप शेयर करते हैं तो आपके पूरे दिन की थकान दूर हो जाती इसलिए ये conversations भी आपके लिए बहुत helpful रहते हैं So there are different methods जिसके through आप अपने चोटे-चोटे चीजों में joy को ढूण सकते So find joy in the little things ये पढ़ा important गुद्ध है और कैसे कर सकते हैं इसके लिए मैं 6 methods आपके साथ discuss करने वाला हूँ पहला method है being present in the moment अगर आप present में जीते हैं तो आप joy को find out कर सकते हैं दूसरा mindfulness तीसरा cultivating gratitude and fourth engaging in the simple pleasures fourth practicing kindness and sixth embarrassing the curiosity या जो आप बोल सकते हैं wonder इसको बोलते हैं take time या कै सकते हैं कि आप अपने अपने लिए take time for yourself उसके लिए भी invest time for yourself वो भी important तो लगबग 6 से 7 techniques जो है वो जरूरी होती हैं आपको joy भूडनी के लिए चले discuss करते हैं कि कैसे कर सकते हैं पहला that be present in the moment moment में present रहना भी एक important जरूरी है और life you know that is moving very fast आप आज की जिंदिगी को देखो इतनी जदो जहद वाली जिंदिगी इतनी तेजी से मूव कर रही है कि life चलती चली जारी चलती चली जारी और हमें जीनी का मौका नहीं मिल पाता है हम अकसर जो है always think about our next task or goal एक complete हुआ दूसरा सुरू एक complete हुआ दूसरा सुरू why हम ये क्यू कर रहे हम थोड़ा सा जो है अपने चीजों को और बहतर क्यू नहीं कर सकते उसके लिए हमें करना क्या है थोड़ा सा जो है एक pause लेना थोड़ा सा slow down होना और अपने senses को जो है use करना अपने senses को जब आप use करेंगे आपकी आसमा से लिटकेट कोई flower है उसके smell को महसूस करिए उसके color को महसूस करिए उसके texture को महसूस करिए music है उस music को महसूस करिए चीजों को महसूस करेंगे आप उससे करेंगे जह अपने श सेंसन साइब को और जो है जोई ढोन ना की कोषिस करेंगे इसको observe करिए, feel करिए, इसको दीखिए, इन में खुसियां छुपी हैं और अगर आप थोड़ा सा observe कर पाएं, मेरे साथ साथ इस lesson में एक बहुत अच्छा चीज होगा observe करिए, आप कहां बैठे हैं, कहां पर कैसी तरीके के लोगे, क्या picture अगर आप इस वक्त दिन में सुन रहे हैं, तो क्या किसी garden में है, कहीं पर भी है, या कभी आपके garden में कोई flower है जाए जरा सो से देखिए, उसको feel करिए, it will help you to find out the happiness in life in the small things एक example मैंने tea और balcony का आपको पहले दिया था, कभी छट पर बैठो, एक चाय की सिप लेके छट पर जाओ, बालकनी पर जाओ, जाओ, जाओ सब दुनिया को दीखो, एक एक सिप के साथ life को, moment को pause करके देखो, इतनी रस भरी जिंदगी में अगर थोड़ा सा ठहराओ, आप ले ठीक है, तो आपको पता है कि बहुत के जो चोराय पर कही सारे चाय की टर्फरी की दुकाने हैं, तभी जाइए वहां खड़े हुए, सुबह सुबह 6 बजे, वहां पर कचोडी जली भी मिलती, खाईए चाय की सिपली जे और तानन्द करिए उस महौल को, you will feel good, जब आप नी गाट पर ऐसे घाट दसा सुमित घाट पर पैट के आरती देख लेते हैं, तो आपको अलग सी जो है अनुगोती, अलग सी जो है असी मानंद की प्राप्ती होती है, और जो लोग अगर आप कभी भी देखे हैं, तो comment box में बता सकते हैं, कि आपको कैसा अनुभा हुआ था, अगर आपको कभी बनारस आये हैं, और कभी अपनी विंगा अर्ती देखी, तो आपको कैसा अनुगा हुए था, और अगर आप future में देखना जाते हैं, तो क्या आप excited है, आपको लगता है कि क्या मज़ा आएगा, comment box में जरू बताईएगा, मैं जानना चाहूँगा, आपक कर रहे हैं, walk कर रहे हैं, auto में travel कर रहे हैं, try to feel each and everything around your life, it is very important to feel each and everything, जितना आप present में जियेंगे न, उतना ही अपने life में happiness को ढूनना बहुत आसान होता है, try to live in present, ठीक है, यह तो पहला जो तरीका मैंने आपको बताया है, छोटे-छोटे चीजों में खुसनिया ढूनने का वो है present में जीना, जो कि बहुत सरो ही है, अब इसके बाद दूसरी, जो है point की बात करें, वो है mindfulness, अब mindfulness है क्या, तो mindfulness को simple, अगर बोला जाया तो आप अपने thoughts को, emotions को, sensations को, इन सभी को observe करना, आपके body के अंदर जो चल रहा है, उन सभी चीजों को, attention to the present moment without being judgmental, अगर आप judgmental होने के, बिना आप present moment को joy करें, वाँ, this is nice, this is, ये present होने, present situation में जीने कल, अब उसको थोड़ा साम, deep down meditation से, ये आपके brain और बोड़ी से जोड़ने जाए, अपने बाहर के senses को, तो इन जाना ही करना है, सासत अपने deep senses में भी जाना है, जैसे कि आपके सोच, आपके emotions और senses, आ आपको क्या चीज अच्छी लग रही है, ये सारी चीजे जो हैं, आपके mindfulness के लिए बड़े important है, क्योंकि उसी सी तो पच्छा सकते है, जब आप mindfulness से जीते हैं life को, थोड़ा सा details को observe करते हैं, तो even छोटी छोटी चीजे जो आप भूल जाते हैं, appreciate करना, enjoy करना, वो चीजे भ appreciate करते हैं, कभी रास्ते चलते हैं, आपने देखा होगा कई सारे से flowers पड़े रहते हैं, कभी उन्हें तोड़के या कभी उन्हें महसूस करके देखा है, they are very beautiful, तो उन्हें देखिए थोड़ा सा, ऐसी चीजे छोटी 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 कभी आप रवाग कर रहे होते, एक जो है कह सकते हैं, कि ममी, जो कह सकते हैं, कि डॉग की जो ममी होती है, छोटे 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 पपी से होते हैं, वो ट्रेवल करते हैं, क्यूट से जाते हैं, आप अपने लाइफ में इतने भाग दोर में निकल जाते हैं, कि mindfulness को भी नहीं देख पाते हैं, इसलिए थोड़ा सा जो ह आप अवेक आपको पता है आप क्या कर रहे हैं अगर आपको यह पता है आप अवेक है तो मैंदफोलनेस इस वेरी ग्रेट तूल तो जो इंजॉआ अवेरी तिंग इन वेरी स्मॉल मोमेंट और छोटी चोटी चीजों में भी खुशी है डूढ़ने के लिए बहुत इंपॉट्टेंट है कभी कभी आप इसी इसको इंजॉए कर सकते हैं अपने विंडो अगर आपके विंडो से सनलाइट आती है तो कई लोगों की विंडो के स अब सब्सक्राइब करें तो और अच्छा लगीगा कि तो यह पी एक बात करने का मन करेंगा मैं इतनी पी टेक्निक बता रहा हूं जितने भी सांपस दे रहा हूं यह कोई ऐसा हाड़ इन फास्ट ऐसी टेक्निक नहीं कर रहा हूं कि बस लिखित है आप इन सब चीजों को एक बार प्रेक्टिस करके देखो बड़ा मजा आएगा आप छोटी-छोटी चीजों में खुसिया धून पाओ गे सेवें डेख सेट दिन में अपनी हर चोटी चीजों को जो ऐसे करूंगा जो जो मैंने टिप्स बताया इसको ट्राई करके देखो बहुत मजा आएगा आप चोटी-छोटी चीजों में खुसिया धून पाओ गें तभी कोई टेस्टी खाना मिलता है मम्मी ने बनाया किसी रेस्टरेंट में गया या किसी फीनए कुछी इस को ट्राई किया अपको डिलिसीज लगा बाओ तो अपने सेंसेस को अवेक करना अपने बॉड़ी को हां मेर और आप ने देखा हो सुबसबब उठके आप थे गरम पानी को इंटिक करी है तो बाढ़ी से जब जाता है तो अपको सब भी होता है एकजेक्टली वह वक्त है लेकिन आप उसको दूसरे से कई लोग अते ही ही करके आते हैं या हसते ही नहीं खुलके, खुलके हसना सीखो, लाफ्टर यानि हसना मतलब खुलके, इसलिए आपने देखा कई सारे बड़े बुजुर्ब योगा करते हैं या ऐसे प्रक्टिस करते हैं पार्क में, सबी लोग, ठीक है, तो वो सबसे पहला टेकनीक है मेडिटेशन, अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो आप जो है अपने माइडफॉलनेस को और इंक्रीज कर सकते हैं ताकि आप छोटी छीजों में जो है खुसियां या जो है वो ढोल सके, साथ में योगा is another example, अगर आप योगा करिए, कहीं पर भी कर स्पेस अवेलेबल हो, अगर आप योगा करते हैं तो भी आप जो है एक बहतर माइडफॉलनेस को डेवलिप कर सकते हैं तीसरा है डीप ब्रीधिंग और यह तो मैं अकसर कहता रहता हूँ, डीप ब्रीधिंग इस वेरी इंपर्टेंट तूल जो कि आप यूज कर सकते हैं आपको छेंड करने के लिए और बहतर तड़ीके से जो है कह सकते हैं कि माइडफॉलनेस को इंक्रीज करने के लिए और याद रहे कि अगर कभी आप ऐसा ट्राइ नहीं करते हैं तो आप अपने मोबाईल में या तीजो पर रिमाइंडर सेट करिए, कि वह रिमाइंडर आप तो हम इन चीजों को एंजॉय करेंगे, try it, for sometimes you will get feel like यार क्या इतनी अच्छी चीज़ है, मैं खुद अप्लाई कर रहा हूँ, इसलिए मैं जो है इस चीज़ पे आपको बात कर रहा हूँ कि आप ट्राइ कर सकते हैं, क्योंकि मैं जो कुछ अप्लाई खुद नहीं करता है, जो चीज़े मैं try नहीं करूँगा, वो मैं किसी को ग्यान देता ही नहीं, मैं try कर रहा हूँ and I'm feeling good, that's why I'm telling you कि आप भी कभी try करके देखो अच्छा लगेगा, सो अगर मैं बात करूँ कि क्या कुछ basic steps हो सकते हैं आपके meditation से mindfulness को और बहतर करने के लिए, तो meditation का basic जो procedure इसको हम बुलते हैं कि सबसे पहले आप एक proper मुद्रा में बैठ जाईए, फर उसके बाद जो है deep अपने सांसों को deep breathing pattern में लेके लेए और अपना पूरा का पूरा attention अपने breathe लेके लेके आईए, कैसे कैसे जो है air in कर रहा है, कैसे कैसे out कर रहा है, in और out को जो है देखिए body से कब lever रहा है, कब inter कर रहा है, धिरे धिरे air के सांसाथ अपने बाकी body के चीजों को feel करिये कि मेरे body में कहां का आप एक इस तरीकी की चीजे, थोड़ी बहुत जो feel senses होते है, उसको feel करिए, इन साथ में आपका mind में कहीं सारे thoughts आएंगे और जाएंगे, उन thoughts को कभी control नहीं करना है, meditation कभी नहीं कहता है कि control your thoughts, you have to filter your thoughts, thoughts are coming and thoughts are going, यह चलदा रहेगा, thoughts will come, thoughts will go, you have to put a filter कि आप किस thoughts पे focus करना चाहते है, thoughts को control करने का सीज़ा तरदीका होता है कि filter लगाने की कोसिस करिए, धीरे धीरे अपका filter करने का मतलब है कि जो thoughts कभी ऐसा अच्छा सा लग रहा है, तो एक अपना space create करिए कि yes, जिसको आप positive, जो है visualization भी लोग बोलते हैं कि हाँ मैं अगर qualify कर गया, या मैं अच्छा अमीर इंसान बन गया, जो भी आप चाहते हैं future में उसको visualize कर सकते, and this will create a positive energy in your mind, this will create a something that like जो अगर आप feel करेंगे तो आपको बहुत अच्छा है, जो लोग करते हैं, जो लोग जानते हैं, जो लोग आपको बताते भी हैं, उसका एक छोटा से example में आपको यहां भी बताएं कि आप ऐसे करिए, पहले बैठ गिए, body को deep breathe में ले जाईए, फिर सांसों पर feel करिए, फिर पूरी body पे और फिर अपने सोच पे, और सोच को कभी control मत करिए, सोच को filter करिए, धिरे-धिरे आपको जो अच्छा लगे, उस सोच को थोड़ा सा पकड़े लिए, मतलब उस पे और डीप सलते चले चाहिए, और इस तरीके से आप एक बहतरी जो है अपने mindfulness को develop कर सकते हैं, तो पहला तरीका जो मैंने बताया था कि आप जो है प्रेजेंट पे रहके अपने joy को जी सकते हैं, दूसरा जो तरीका मैंने बताया था वो था आपका mindfulness, तीसरे अब हम की बात करें तो वो टेकनिक है cultivate gratitude, gratitude को cultivate करिए, कहा जाता है कि gratitude can transform common days into thanksgiving, turn routine jobs onto joy and change ordinary opportunities into places, कई बार हम जो है gratitude करते ही निए, मतलब हमें जो मिला है, वो हम उस तीसको county नहीं करते है, एक बहुत ही beautiful line कही है निदा फाजली जी ने, कि दुनिया जिसे कहते जादू का खिलोना है, दुनिया जिसे कहते जादू का खिलोना है, मिल जाये सो मित्टी, हो जाये तो सोना है तो यही होता है कि जो मिलता है वो ही हमें मित्टी हो जाती है और जो नहीं मिलता है वो सोना हो जाता है हम जो मिलता है हम उसे काउंट ही नहीं करते हैं उनको जब हम काउंट नहीं करेंगे तो हमें blessings की तरह का भी नजर ही नहीं आएगा ठीक है इसलिए thanksgiving होना gratitude show करना बहुत ज़रूर है अपने family के लिए nature के लिए God के लिए it is very important to being thanksgiving तो इसलिए ध्यान रहे कि आप थोड़ा सा इस चीज़ को attitude को develop करें तो focus on the good things and counting your blessings इसी दिन अगर आप ऐसे जोन में हैं पैठी रहा काउंट करें कि कितनी अच्छी चीज़े हुई हैं कितनी इच्छे family members हैं कुछ लोग जो मुझे प्यार करते हैं ऐसे चीजों को जब आप feel करेंगे तो तो यस आप इन चीजों को count करने की गोशिस करिए beautiful sunrise ऐसे मैंने बताया इसको फिल करेंगे delicious meal को आप enjoy यह सब feel कर सकते हैं यह सारी चीज़े जो है gratitude की तोर पर सो करते हैं thanks to God कि इतनी इच्छी sunrise मुझे मिल रही है आप gratitude सो कर रहे है thanks to like mom या thanks to someone जो इन्होंने मुझे इतना अच्छा delicious meal खिला आप जब यहां पर gratitude नहीं सो कर रहे है तो आप क्या करते हैं थोड़ा सा positive energy को transmit नहीं करते हैं gratitude is something जो आप feel कर रहे हैं उसको दूसरे को feel कराना है इसके नहीं दो चीज़े आप try कर सकते हैं एक gratitude journal और gratitude jar जर्नल के तौर पर आप कोई diary या कोई भी notebook ले सकते हैं और आप जो है यह चीज में पहले किया अगरता ता लेकिन अब मैं नया जो चीज सुरू के हूँ मैं इसके बाद बताऊंगा gratitude journal का basic sense यह है कि आप दिन में 5 या 10 जो भी अच्छी चीज़े होई होती हूं सभी चीज अच्छा हुआ है कोई भी जो है हर एक छोटी-छोटी जो चीज़े हैं जब आप नोटिस करके उनका gratitude सो करोगे nature के लिए mom dad किसी के लिए भी आप एक कह सकते blessings के तौर पे ले रहे हैं आप thanksgiving हो रहे हैं कि thank you कि आप ते मेरे लिए किया तो उसको लिखिए 5 यह 10 जो major चीज जो पर आपको जो focus है वो बढ़ जाएगा अगर आप बहुत negative सोचते हैं तो इसके लिए आप gratitude का भी यूज कर सकते हैं जो मैंने एक चीज शुरू करी वह gratitude जार का आप एक जार ले लीजिए और उसमें जो है daily ठीक है तो तीन चार जो भी आपको लगता है वो अच्छी च लाएगा कि आप अकेले हैं ही नहीं आपके साथ आपकी फैमिली आपका नीचर गॉर्ड इवरिटिंग इस विट यू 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 आट अलोन यह चीज़े gratitude जार के तौर पर develop करिये तरह समझे जो चीज़े हैं ठीक है उन पर थोड़ा focus करनी की कोसिस करिए तो record of positivity जो है वो है daily affirmations affirmations जो होते हैं वो positive saying words होते हैं मतलब अगर हम अपने बारे में किसी के लिए अच्छे अच्छी बाते करते हैं तो से affirmations के तौर पर ले सकते हैं या नहीं कर रहे हैं तो आप अलग से भी कर सकते हैं अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो यह नहीं कि मुझे अमीर बनना है मैं अमीर हूँ अगर आप अपहाँ नहीं होते हैं तो चोटी चोटी चीजों में खुसिया छूपी है नहीं होते हैं वहीं तो मैं बता रहा हूँ कि जो छोटी छोटी चीजों में खुशिया छूपी है न वो छोटी नहीं होती है। They are the dynamite of the happiness. टूडो. So, कभी पार्क में वाउक करके देखो. अगर आप पार्क में वाउक करते हो, you will feel great. किया होगा जो कर रहे होगे, बताना जरा कैसा लग रहा है। कभी करते हो तो अच्छा फील होता है कि नहीं होता है। Definitely you will feel great. मैं अपने जो है, कह सकते हैं, बुरे समय में इसका बहुत साहरा लेता था, कि ताकि मैं अच्छा फील कर सकूँ. Simply sit and observe the beauty of nature around you. कभी अगर ऐसे जगों पे जाओ, तो बैट जाओ. और सिर्फ अपने nature को observe करो, उनकी beauty होती हो, आपको अच्छा लेगा, कई लोग इस चीज की examples दे सकते हैं, कि हाँ यार यहाँ पे गयते, सिर्फ बैट के सुकून मिलता है, वो जो peace है, वो जो joy है, वो आपको देखनी को मिलेगा उस nature में. आप अच्छी-ची books, जो है, वो read कर सकते हैं, और books उसे बताने के जरूत नहीं है, बहुत सारे जो है, लोग बताते हैं कि कौन से book रीड करनी जाए, यह आपकी choice है, लेकिन कोसिस करिएगा कि एक अच्छी message की book पढ़िए, इसमें एक खास message चुपाओ, ठीक है, तो वो चीजे बढ़ेंगे, तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा, इसके साथ आप music सुन सकते हैं, आपको पता है कि positive music, ठीक है, हर music नहीं, कुछ music जो है, आपको demoralize, आपको sad emotions की तरफ खीशते हैं, आप ऐसे songs को चैन करिए, जो थोड़े positive music से, जन में कुछ positive words है, positive affirmations है, positive keywords है, वो जब आपके कानों पर पढ़ते हैं, तो आपके brain उसी तरीके की चीजों को imagine करता है, उसके images create करता है, जैसे create करता है, आप जो है अच्छा feel रहते हैं, ठीक है, आपके body में कई सारे dopamine, oxygen, आपने नाम सुने होंगे, इसके बारे मैं बात करूंगा, मैं next video में, तो उसके भी दिजार करते रहना कि next video में बात करेंगे, इसको मैं एक important terms तर्म से तर्म पर लेक्यार हो, dose of happiness, और वो dose of happiness वो आपको मिलेगा next video में, इंतिजार करेंगे, साथ में एक और तरीका करें, कभी कभूतर के साथ enjoy करें, उन्हें दाना खिला रहे हैं family के साथ, क्या है यह अच्छा लगता है, छोटी चीज यह ना, आप जो है छोटी चोटी चोटी प्लेजर के लिए चलते हैं, और साथ में चाय की चुसकी लेते हुए किताब पढ़ना, जूला जूलना, डॉ सकते हैं, नेक्स्ट जो चीज यह वह प्रैक्टिस काइनेस, मतलब थोड़ी सी कहते हैं, नो एक्ट ओफ काइनेस, no matter how small it is ever wasted, कोई भी जो एक्ट ओफ काइनेस होता हो, कभी वेस्ट होता ही नहीं, तो यह जो है ऐसोक ने बोल तो प्रैक्टिस काइनेस, प्रैक्टिस करते ह ना तो आपको एक sense of purpose मिलता है sense of connection मिलता है कभी कुट्टे को रोटी खिलाया कभी कभी कोई भी थोड़ा सा आप सेज ऑफ connection सुर बदी तो आपको पता चलेगा आपका दोस्त कभी कुई जरूरत मेंद है तो आपने उसकी मदद करी यह क्या है यह सब चीजे तो ही तो है न जो आपको help कर रही है आपने कभी किसी food back में serve किया या कभी जो है आप ऐसे जगों पे जाके तो भी help करते हैं थोड़ा सा kindness हो करते हैं साथ में आपका कोई दोस जैसे मैंने बताया अगर वो परसान है इमोस्टली ट्रबल में तो आपके help करी साथ में अ किसी चाइल को मेंटर कर रहे है यह भी act of kindness ही तो है आप दयालूपन दिखा रहे है उसको help कर रहे है पढ़ा रहे है मैं भी तो यह वीडियो बना रहा हूं act of kindness ही है इसके लामा आपकेसी NGO में contribute कर सकते है non-profit organizations इसको आप बोलते non-government organizers तो इसमें आपकेस को contribute करते है वेक्चों को सिखाते है पीटी ही तो यह से यह चीज़े पीटी है यह है जो लोग मेरे इर्दगिर्द रहते हैं वो जानते हैं कि मैं अक्सर चाहे मैं as a educator अपने classes की बात करूं या मैं as a brother, as son अपने family की बात करूं या as a friend में अपने friend circle की बात करूं मैं हमेशा यह कोशिस रहती है कि जब भी मैं present रहता हूं तो मैं एक थोड़ा act करता रहता हूं थोड़े dialogues, थोड़े से teasing, थोड़े से छेर खानी करता रहता हूं और अगर जो लोग इस बात से सहमें तो जरूर बताईएगा मैं कोशिस करता हूं एक प्यारी सी बात क्या कुछ भी करता रहता हूं तो जैसे अगर आप से कोई बोले कि you are looking beautiful today, आपको कैसा लगेगा, you will feel good, अगर बोलेगा कि यार अच्छे लग रहे हो, यह color आपके suit कर र थोड़ा सा दयालू बने अच्छा रहेगा और यह आपको छोटी-छोटी चीजों में खुसियां धूडने में भी मदद करेगा, now the next point is take time for yours, या yourself, याद रहे कि taking time for yourself is not selfish, it is an act of self-love and it is necessary for your over well-being, जिया अगर आप अपने लिए समय निकाल रहे तो इसका मतलब नहीं कि आप self-care जो है apply कर सकते है, recharge, bubble bath, bubble bath जो है वो try कर सकते है, अपने आपको थोड़ा सा re-boost करिया, इससे re-boost होता है, पुरे body का, brain का, योगा कर सकते हैं, अगर आप yoga practice करते हैं, तो जब आप yoga करेंगे, तो भी जो है एक तरीकी का self-care जो है वो show कर सकते हैं, apart from this self-care के तोर पर प जाता है, यार, एक कप coffee मिल गई, यार, looking gang, stress दूर हो गया, मजा आ गया, तो यह चीजे भी जो है, वो आप try कर सकते हैं, apart from that, relaxation कर सकते हैं, meditation के तो आप अपने body को relax कर रहे हैं, यह कर लीजे, या relaxation, जो है, simple, बैट जाहिए, और जो solitude का feeling होता है, जो आप कभी-कभी बैट जो है, आप hobbies का सहारा ले सकते हैं, अपने लिए समय निकालने के लिए, आप किसी को painting पसंद है, painting कर लो भाई, किसी को gardening पसंद है, खासकर मुझे बहुत पसंद है, love gardening, तो gardening कर लो, कितना interesting चीज़ है, किसी को music पसंद है, music instruments को play करना सिको, अपने के समय निकालो, ultimately, and I love cooking too, तो यह जो कोश एक्जामपल से मुझे पसंद है, वो पहने रखे हैं, जरूरी नहीं कि आपको भी पसंद हो, तो आपको जो पसंद हो, अपने लिए समय निकालो, अपनी hobbies में इंक्लूड कर, तो यह आपके mood को बहुत अच्छा रखेगा, आपका मन फुस रहेगा, बहुत आपको की हर चीज को हर मोमेंट को जो है, एक excitement से देखना, कहते हमारे हर इंसान के अंदर एक छोटा सा बच्चा होता, अगर उस बच्ची को जगा देना, तो हमें हर चीज में एक adventure, एक curiosity नजर आएगी, और अगर आपने उस बच्ची को tap कर लिया ना, मजा आजाएगा जि ऐसे बहुत सारे गेम होते थे बच्ची में, ठ्राई करो यार, यही तो एक जिंदगी है, क्या कुछ लेके जाओगे, बस यादे, तो यही यादों को थोड़ा अच्छे से जी हो, तो आप जो है, अपने अंदर के बच्चे को जगा सकते, जब आप थोड़ा सा इस में मैंने कभी नहीं गया हूँ, देखते क्या होता है, I love adventures, तो I love, और यह adventures आपके sense of curiosity को बताते हैं, यहाँ यहाँ भी होग, कि लोग ऐसे movies बड़ा पसंद करते हैं, adventurous movies, तो यह सब चीजे आपके happiness के लिए important होता है, तो I would like कि आप अपने आपको open रखो, new experiences के लिए, new possibilities के लिए, जब अपने आपको open रखते हो, new experiences, new possibilities के लिए, तो आपके अंदर का जो बच्चा है, आपके अंदर की जो चीजे हैं, वो बड़ी अच्छी से चल रही होते हैं, और आपको मजा आता है फिर उन चीजों को जीने और करने में, छोटी-छोटी चीजों में खुश situations होती है, एक अच्छा जो है, वो happiness का महौल बनता है, अच्छा जब आपको ऐसी चीज़ है, तो छोटी-छोटी डीटील्स को मिस्क मत कर, छोटी डीटील्स का मतलब, जैसे हर एक छोटी चीज़ कोई अगर आपके सामने से वाग करके गया, आप कही पर गूम रहें, किसी अच्छा सा सूस पहना है, तो आप उसको भी देख और उसको अच्छा लगेगा, मैं अक्सर यह चीज़े कभी-कभी करता हूँ, और यह लोग चानते हैं, जो लोग मुझे देखते हैं, मैं, I don't know about the others, but मैं जब इस देपार्मेंट से पीच्डी करता था, मैं वहां के, हर जो लोग ग्रेड एंपलाईस होते थे, जो लोग ग्रेड एंपलाईस होते थे, उनसे मैं बहुत प्यार से बात करता था, साथ जितने मैं प्रोफेसर सा नहीं करता था, रिजन बिंग देट मैं, मुझे उनकी चुछ अच्छी लगती थी, और मुझे ऐसा होता है, कि सभी क अगर हट छोटी-छोटी डीटेल्स को उतनी तवज्जु दे तो बड़ा मजा आता है, हैपिडेस आपको देखने को मिलते है, साथ में कभी मन करें तो किसी नए कुजीन को ट्राई करो, किसी कुल्चुरल एवेंट को ज्वाइन करो, मजा आता है, कुछ लोग इतने होते ह जोसेट इंवन्चल करोंगे तो चीजि अःच्छी रहेंगे, क्यूंत के नएका है, जोक चायल निचर एवो दोड़ा सर निकल के और, गर निकर parl Ul cheese like तो यह कुछ मैंने टिप्स को जो है आपको बताया जिसके थू जो है आप छोटी-छोटी चीजों में खुसियां धूर सकते हैं और इंज्वाय कर सकते हैं यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको कौन सा पॉइंट अच्छा लगा और इसमें से आप कौन-कौन सी जीजे अप्लाई करते हैं और कौन-कौन सी जीजे आज अब अप्लाई करने वाले हैं इंतजार करूंगा आपकी कमेंट का फटा-फट दोस्तों तक भी पहुचाएए इस वीडियो को एक मेरी न नेक्स्ट वीडियो तिल दें बाबा तेक केर जाहत